DMC में दाकर गुर्विंदर ने बताया कि सिद्धू मुसेवाला रविवार को अपनी बीमार मौसी का हाल जानने के लिए गाउं से निकले थे जैसे ही मांसा के गाउं जवार के में पहुंचे तो उनकी हत्या कर दी गई गुली लगने से घायल गुर्विंदर सिंग ने बताया कि मैं पीछे गाड़ी में बैठा था और दूसरा दोस्त गुर्प्री सिंग उनके साथ वाली सीव पर बैठा था गुर्विंदर ने बताया कि सिद्धू मुसेवाला की मौसी बिमार थी वो अचानक उनका हाल चलेने जाने के लिए तयार हो गया गाड़ी में पांश्ट लोगों के बैठने की जगा नहीं थी इसलिए उन्होंने अपनी सुरक्षा कर्मियों को साथ नहीं बठाया गुर्विंदर सिंग के मुताबिक जैसे ही वो गाउं के कुछ दूर पहुंचे तो सबसे पहले उनके पीछे से एक फायर हुआ इतने में गाड़ी और उनके आगे आकर रुख गई तबी एक यूबर गाड़ी से उत्रा और उसने सामने कई सारी गोलिया चलाना शुरू कर दिया गुर्विंदर ने बताया कि मुसेवाला ने भी अपनी पिस्तॉल से जवाब में दो फायर किये मगर सा चल दिया गया था जी हां दोस्तों गुर्विंदर ने ये सारा खल बताया है उस वक्त का जब मुसेवाला के ओपर इस तरीके से हमला हुआ उस वक्त गाड़ी में मुसेवाला के साथ गुर्विंदर भी मौझू थे DMC के डॉक्टरों के मताबिक गुर्विंदर के कंदे पर लगी गोली निकाल दी गई है और उस पर प्लास्टर किया गया है गुर्परीत के शरीर में लगी तीन गोली उको निकालने के लिए डॉक्टरों के टीम लगी हुई है डीमसी में पूरी तरह से पुलिस का सक्त पहरा है। घायलों के पास रिष्टदारों के अलावा किसी को भी जाने नहीं दिया जा रहा है। पुलिस अधिकारी बीच-बीच में दोनों घायलों से सवाल पूछ रहे हैं। और जिस तरीके से चश्मदीदों ने इस पूरी घटना के बारे में बताया है उससे ये बास साफ हो गई है कि सिद्धु मुसेवाला को बहुती बहरेमी के साथ मौत के घाच उतारा गए।